हालो फ्रेंड्स मैं हूँ अर्चना वेलकम तो माईजैनल फोडशेप आज मैं बना रही हूँ गुजिया गुजिया बनाने की एकदम परफेक्ट रेशिपी आप देख रहे हैं वैसे तो आपने बहुत सारी रेशिपीज देखी होगी लेकिन आज चो आप ये रेशिपी दे की जरूरत ही नहीं पड़ेगी क्योंकि इतनी परफेक्ट रेसिपी है तो आए ये बनाते हैं इसे वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें गुचिया बनाने के लिए सबसे पहले आटा त्यार कर लेते हैं तो इसके लिए मैं ले रही ह दो चमबच देशी घी ये 30 ml है यानि कि दो चमबच अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे गुचिया बनाने में क्या है जो इसका आटा होता है ना उसमें बहुत जादा मोयन डालने की जरूरत नहीं होती है बहुत हलका सा मोयन डाला जाता है जैसे डेर कप आटे में मैंने दो च यह इस्तेमाल ना करें क्योंकि गुजीया जो होता है खस्ता नहीं होता है अब इसे मिक्स करने के बाद हलके गरम पानी से अच्छी तरह घूत लेंगे ギिच पानी बहुत जादा गरम नहीं करना है हलका गर्म करना है और थोड़ा थोड़ा डाल कर एकदम कड़ा आटा जिस तरीके से हम पूरी का आटा तयार करते हैं उस तरीके का आटा तयार करना है बस ये आटा मैंने तयार कर लिया है अब इसे एक साइड ढख कर रख देते हैं 10 से 15 मिनट के लिए अब इसका मिक्षर तयार कर लेते हैं जो इसमें भरना है तो एक पैन में एक चम्मज खी डाल दें अब मैं इसमें डाल रही हूँ वन फोर्थ कप सूजी ये बारीक वाली सूजी है आप मोटी वाली सूजी का भी इस्तिमाल कर सकते हैं गुजिया में सूजी भी पड़ता है और वो जो सेवई होता है बारीक वाला वो भी पड़ता है उसे भी आप भून कर इस्तिमाल कर सकते हैं एक से दो चम्मज बस चार से पांच मिनट ही भूनना है ज्यादा नहीं भूनना है भूनने के बाद अब इसे एक बोल में निकाल लेंगे मैं इसमें सेवई का इस्तिमाल नहीं कर रही हूँ आप चाहें तो दो चम्मज भूना हुआ सेवई डाल सकते हैं ये है खोवा यानि की मावा ये घर पर ही मैंने बनाया है एक लिटर दूद और अर्धी कटूरी जो दूद की मलाई है उसे डाल कर बनाया है मैंने बहुत ही अच्छी तरह भून ले बस ये खोवा यानि मावा बनकर तयार हो जाता है वैसे मावा या खोवा किस तरीके से बनाया जाता है उसकी वीडियो मेरे चैनल पर आप देख सकते हैं बस इसे सूजी वाले बोल में डाल देते हैं अब इसमें ड्राइफ फ्रूट्स डाल देते ह तो ये ले रही हूँ मैं दो चम्मच बारीक किया हुआ नारियल दो चम्मच बारीक किया हुआ बादाम दो चम्मच बारीक किया हुआ काजू दो चम्मच बारीक किया हुआ यानि इसको मैंने दो हिस्सा कर लिया था किसमें इसको एक छोटा चम्मच इसमें इलाइची का प पॉपी सीट्स यानि पोजता दाना भुना हुआ दो से तीन मिनट के लिए इसे भूल लेंगे और दो चमच चिरोंजी इन सारी चीजों को डाल कर अच्छी तरह मिक्स कर लें बस अब इसमें कुछ नहीं डालना है जो खोवा होता है वो भी हलका गरम होता है क्योंकि हम उसे दालते हैं और यह जो सूची है वो भी हलका गरम होता है बहुत जादा गरम नहीं होना चाहिए यह सब चीजे अब इसमें हम चीनी डालेंगे जो नॉर्मल चीनी होता है न बस उसी चीनी को ग्राइंडर में डाल कर आप पीस लें और उतना डालें जितना आपको मीठा पसं इसलिए थोड़ा थोड़ा करके डालें और थोड़ी देर बाद आप देखेंगे मावा और वो सूची के गरम होने से इसमें हलका सा मॉइस्चर आ जाता है जो कि गुजिया को भरने में आसानी हो जाती है बस यह मिक्षर अच्छी तरह तैयार हो चुका है इधर यह जो अब एक दूसरे बोल में निकाल ले और इसे हम कवर करके रखेंगे जितना हमने लोई बनाना है उतना ही आटा ले और बाकी का जो आटा है उसे हम ढख कर रखेंगे नहीं तो यह सूखने लगेगा अब छोटी छोटी लोईया बना ले जिस तरीके से हम पूरी बनाने के लिए लोई काटते है न उसी तरीके से छोटी छोटी लोईया बना ले सारी लोईयों को बना कर हम ढखकर रखेंगे ताकि ये सूखे ना अब मैं आपको बेल के दिखाती हूँ इसे हमने पतला बेलना है मोटा नहीं बेलना है बस जितना पतला आप बेल सकते हैं आसानी से उतना पतला बेल ले हलका सा मैदा लगा सकते हैं इसको बेलते समय बहुत जादा नहीं लगाना है जादा लगाने से क्या है जब हम इसे फ्राई करेंगे तेल में तो उसमें जादा काला पन आ जाएगा इसलिए बहुत हलका हलका सा मैदा ड़स्ट करें और आप इसे बेल ले पतला सा गुजिया बनाने के लिए मैं इस तरीके से साचे का इस्तमाल कर रही हूँ ये मार्केट में आपको बहुत यासानी से मिल जाता है बस इसके बीच में इस तरीके से रखें अब इसके किनारों पर पानी लगा लेंगे सिर्फ पानी का इस्तमाल करना है पानी में कोई मैदा अगर नहीं मिलाना है सिर्फ पानी का इस्तमाल करना है अच्छी तरह लगा लें और ये जो गुजिया का मिक्षर है न उसे हम दो से तीन चमच इसमें डाल लेंगे अच्छी तरह भर लें क्योंकि गुचिया फ्राई होने के बाद थोड़ा सा फूल जाता है अगर आप इसमें कम भरते हैं तो वो खाने में अच्छा नहीं लगेगा बस हलके हाथों से इसे दबाएं और जो इक्स्ट्रा जो आटा है उसे बाहर निकाल लें बस देखिए बहुत ही अच्छी तरह ये गुचिया बनकर तयार हो जाता है हलके हाथों से इस तरीके से हलका सा दबादें ताकि इसका खुलने का कोई चांस ही ना रहे एक गुचिया मैं आपको और दिखाती हूँ बनाके पतला बेलना है जितना पतला आप बेलेंगे न उतना ही ये जो गुचिया है अच्छा बनेगा मैं आपको इसकी ठीकनेस भी दिखाती हूँ कि कितना पतला आपने बेला है वैसे बिना साचे का भी गुचिया बनाया जा सकता है गुजिया बनाने की पहले भी मेरे चैनल पर वीडियो है आप उसे भी देख सकते है देख रहे हैं बस इतना ही पतला हमने बेलना है बस दो से तीन चमच मिक्षर इसके बीच में रखे और इस चीज का ध्यान रखे कि जो ये मिक्षर है न ये किनारों पर ना लगे अगर किनारों पर लग जाएगा तो गुजिया फ्राई होते समय फट सकता है बस बहुत ही आराम आराम से करें जल्दिबाजी में ना करें बस जो इक्षरा आटा है उसे निकाल लेंगे इस तरीके से साचे में बनाने से क्या होता न आटीक तो फटा फट हो जाता है और ये जो गुजिया है न बहुत ही अच्छा लगता है द HOW इसी तरीके से जोग जो गुजिया है SPEC की हलके गरम तेल में बहुत ज़ादा अगर तेल गरम हो गया हो न तो उसे आप हलका ठंदा हो जाने दे तब इसे डाले क्योंकि इसे हमने क्या करना है करीब 8-9 मिनट तक फ्राई करना है एकदम धहीमी आज पर हाई फ्लेम पर या मेडियम फ्लेम पर हमने इसे fry नहीं करना है अगर आप इसे तेज आज पर fry करते हैं तो ये जल्दी से लाल तो हो जाएगा अच्छा नहीं लगेगा खाने में और ठंडा होने के बाद इसका आकार जो है वो खराब हो जाएगा सिकुर जाएगा, छोटा हो जाएगा इसलिए इसे हमने धीमी आज पर fry करना है करीब 8-9 मिनट हो चुका है इसे धीमी आज पर fry करते हुए और ये बहुत ही अच्छी तरफ fry हो गया है इससे क्या है? ये ठंडा होने के बाद भी ऐसे ही बना रहेगा इसका आकार खराब नहीं होगा और खाने में भी ये बहुत ही अच्छा लगेगा तो बस हलके गरम तेल में हमने fry करना है इस चीज का आप ध्यान रखे तेल अगर बहुत ज़्यादा गरम हो तो इसका टेंपरेचर थोड़ा सा डाउन होने दे थोड़ी देर बाद इसे पलट देंगे थोड़ी थोड़ी देर पर इसे पलटते हुए हम आठ से नौ मिनट तक धीमी आज पर फ्राई कर लेंगे मैं आपको इतना डिटेल इसलिए बता रही हूँ ताकि आप जब गुजिया बनाए तो एकदम परफेक्ट बने आप गैस का फ्लेम भी देख रहे हैं इतने ही फ्लेम पर मैंने इसे फ्राई किया है आठ से नौ मिनट तक बस ये भी गुजिया जो है अच्छी तरफ फ्राई हो गया है और देखने में कितना अच्छा लग रहा है ये ठंडा होने के बाद भी ऐसे ही रहेगा और इस गुजिया को बना कर आप 5-6 दिन आराम से इंज्वाए कर सकते है क्योंकि इसमें खोवा मिला हुआ है तो 5-6 दिन से ज़्यादा आप इसे ना रखे और इसे रखना है हमें किसी ऐसे बरतर में ठंडा होने के बाद कि उसमें हवा लगती रहे इसे एर टाइट कंटेनर में नहीं रखना है ना ही हम इसे फ्रीज में रखेंगे तो बस आप देख सकते हैं गुजिया कितना अच्छा लग रहा है मैं आपको एक तोड़ कर भी दिखाती हूँ कि ये कितना अच्छा कुरकुरा बना है धीमी आज पर फ्राई करने से क्या होता है गुजिया का जो उपर का लेयर है ना बहुत ही अच्छा हो जाता है क्रिस्पी हो जाता है बस उमीद करती हूँ ये रेसिपी आपको जरूर पसंद आई होगी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें बिलते हैं नेक्ट वीडियो में थैंक यू